Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। आज ये आप लोगों की एक और कलेक्टिव रीडिंग है और आज हमारा ये क्वेश्चन है कि whataretheythinking aboutyou rightnow। इस वक्त वो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं इन दिस वेरी मोमेंट। ये वीडियो बिल्कुल timeless है, जब भी आपकी नज़र से गुजरेगी ये उस वक्त का आपका मैसेज होगा। इस रीडिंग को आप मेल के लिए देख सकते हैं, फीमेल के लिए देख सकते हैं और सेम जेंडर के लिए भी देख सकते हैं। इस रीडिंग को आप अपने क्रश के लिए देख सकते हैं, अपने हस्बैंड के लिए, अपनी वाइफ के लिए, अपने एक्स के लिए, अपने करंट पार्टनर के लिए भी देख सकते हैं। तो ये रीडिंग सबके लिए ओपन है, रिगार्डलेस आपकी क्या सिचुएशन है, सेपरेशन है, लेस कॉन्टैक्ट है, नो कॉन्टैक्ट है, अगर कॉन्टैक्ट में हैं भी और आप जानना चाह रहे हैं कि वो आपके बारे में इस वक्त क्या सोच रहे हैं, तो ये रीडिंग बिल्कुल आपके लिए है। शुरुआत से पहले मैं हमेशा आप लोगों से ये कहती हूँ कि ये कार्ड्स पॉसिबिलिटी बताते हैं, आपकी Final Destination सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है, सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है कि फाइनली आपकी लाइफ में क्या होना है। इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, थैंक यू सो मच आप लोगों के प्यार और सपोर्ट के लिए। I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर तो आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और share भी कर दीजिएगा। इसके अलावा मैं पर्सनल रीडिंग्स नहीं करती हूँ, आजकल मैं ज़्यादा कलेक्टिव रीडिंग्स कर रही हूँ, अ, क्योंकि आजकल थोड़ा सा टाइम मेरे पास शॉर्ट होता है। आने वाले दिनों में मैं पिक ए कार्ड रीडिंग्स भी आप लोगों के लिए करूँगी और मई के लिए प्रेडिक्शन भी होगी। थोड़ा सा आप लोगों ने मेरा साथ और देना है। सो लेट्स स्टार्ट। स्पिरिट हमें डिवाइनली गाइड कीजिएगा, डिवाइन मैसेज दीजिएगा कि वो मेरे व्यूअर के बारे में क्या सोच रहे हैं इस वक्त, in this very moment, whataretheythinking। ये बहुत सारे आ गए और हम ये सब रख लेंगे। So we have Knight of Wands, Eight of Cups, Six of Cups, Six of Swords, Two of Wands, sorry Three of Wands. तो यहाँ पर पाइसिस, कैंसर, स्कॉर्पियो आ गया, एरीज, लियो, सैजिटेरियस आ गया, लीब्रा, जेमिनाई, एक्वेरियस भी आ गया। स्पिरिट हमें डिवाइन मैसेज दीजिएगा मेरे व्यूअर के लिए, वो इस वक्त राइट इन दिस मोमेंट क्या सोच रहे हैं। आपके लिए चैनल मैसेजेस भी होंगे। We have King of Swords, the Empress, the Sun, Two more cards spirit. Okay, we have five of cups. तो यहाँ पर मज़ीद fire sign, air sign, earth sign भी है। और राइट, तो यहाँ पर सारे स्टार साइंस हैं, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न भी आप ऐड कर लीजिए। रिगार्डलेस ऑफ स्टार साइंस, अगर एनर्जी आपसे मैच होती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। So let's start. I feel कि आपके पर्सन इस वक्त आपके लिए बहुत ज़्यादा पैशनेट फील कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा आपको मिस कर रहे हैं। uh, इनके साथ uh, कुछ लोगों की I feel कि शादी हो चुकी है, कोई प्रेग्नेंट भी हो सकता है, शायद आपके बच्चे हैं इनके साथ। ये स्पेसिफिक मैसेज था, आप लोगों ने मैसेजेस को वैसे लेना है जैसे आपसे रेजोनेट करें। कुछ लोगों के लिए मुझे ये एक्स लग रहे हैं, I feel के आप उनसे वॉक अवे कर चुके हैं या वो आपसे वॉक अवे कर चुके हैं। आ, आपके पर्सन आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं इस वक्त और बहुत ज़्यादा पैशनेट फील कर रहे हैं, आपके साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, बट they feel कि वो इस प्रेजेंट टाइम में ऐसा कर नहीं सकते हैं। यहाँ पर काफ़ी रिग्रेट नज़र आ रहा है, लोनलीनेस नज़र आ रही है। uh, आपके पर्सन uh, शायद आपकी ज़िंदगी में इन एंड आउट रहे, हॉट एंड कोल्ड आपके साथ बिहेव करते रहे। I feel कि इन्होंने आपको कुछ uh, बहुत हर्टफुल भी कहा, but they see you as the empress, और एम्प्रेस की एनर्जी के बारे में आपको पता है, एम्प्रेस की एनर्जी बहुत खूबसूरत है। uh, आपको एक बहुत ग्राउंडेड इंसान के तौर पे देखते हैं, बहुत खूबसूरत, आप जितने बाहर से खूबसूरत हैं दिल से भी उतने ही ज़्यादा खूबसूरत हैं। वो बहुत ज़्यादा एडमायर कर रहे हैं आपको। I feel के इस वक्त इन दिस वेरी मोमेंट वो आपकी पिक्चर्स को देख रहे हैं, मे बी आपको सोशल मीडिया पर स्टॉक कर रहे हों, बट ज़रूरी नहीं है। I feel कि उससे ज़्यादा आपके पिक्चर्स, आपके मैसेजेस और आपकी बातों को वो इस वक्त याद कर रहे हैं। और यहाँ पर बहुत ज़्यादा मुझे रिग्रेट नज़र आ रहा है, डिसअपॉइंटमेंट नज़र आ रही है। They feel कि उन्होंने किसी ना किसी अंदाज़ में आपको डिसअपॉइंट किया है और उन्हें इस बात पर ख़ुद भी रिग्रेट है और डिसअपॉइंटमेंट है। उन्हें ये फ़ील होता है कि शायद वो आपके साथ उस तरह से नहीं चल सके जिस तरह से आप डिज़र्व करते थे या जो आप चाहते थे कि वो आपके साथ चलते। आ, मुझे कुछ लोगों के लिए ये भी नज़र आ रहा है कि ये पर्सन आपके थोड़े से क्लोज्ड ऑफ रहे हैं हमेशा से, बहुत ज़्यादा ये इंसान इमोशनल नहीं है, पैशन बेस्ड एनर्जी है थोड़ी सी, बट साथ ही साथ थोड़ी लॉजिकल भी है, स्ट्रेट फॉरवर्ड भी हैं, थोड़ा सा हर्ट का एलिमेंट मुझे यहाँ पर नज़र आ रहा है। I feel कि इन्होंने किसी ना किसी अंदाज़ में आपको हर्ट किया है, बट वो इस वक्त बहुत ज़्यादा दुख में हैं। वो आपके साथ पीस बनाना चाहते हैं, आपको पीस ऑफ़र करना चाहते हैं, बट वो राइट टाइम का वेट कर रहे हैं। उन्हें ऐसे लगता है कि अभी राइट टाइम नहीं है। आपके पर्सन ये इस वक्त सोच रहे हैं आपके बारे में कि शायद आप अभी भी उनका इंतज़ार कर रहे हैं या फिर आपने उनका बहुत इंतज़ार किया है।
एंड I feel कि वो अभी भी ये चाहते हैं कि आप उनका इंतज़ार और करें। मे बी आप लोगों ने बहुत इंतज़ार किया। Um, आपके पर्सन को I feel आपसे बहुत ज़्यादा प्यार है एंड I feel कि शायद इनमें से कुछ लोगों ने आपको अपना प्यार शो नहीं किया, कुछ लोगों के लिए अनकन्फेस्ड लव भी हो सकता है। तो डिफरेंट मैसेजेस यहाँ पर मुझे आ रहे हैं क्योंकि बहुत से लोगों के लिए ये रीडिंग हो रही है, तो आप लोगों ने ये ज़रूर अपने जहन में रखना है। आपके पर्सन बहुत ज़्यादा आपकी एनर्जी को इस वक्त फील कर रहे हैं। आ, आपके पर्सन आपको अपना परफेक्ट मैच समझते हैं, बट they feel के जितने आप खूबसूरत हैं, जितना आप डिज़र्व करते हैं, उतना वो आपको दे नहीं सके। I feel कि आपने इन्हें बहुत ज़्यादा अंडरस्टैंड करने की कोशिश की, आप हमेशा वहाँ पर थे, आपने हमेशा आ, उनका साथ देने की कोशिश की, उन्हें समझने की कोशिश की, बट उन्होंने बहुत ज़्यादा आपको इमोशनल अटेंशन नहीं दी, आपसे कम्युनिकेट नहीं किया कभी ओपनली कि वो ट्रूली क्या फ़ील करते हैं या उनकी ज़िंदगी में क्या चल रहा है। और उन्हें इस बात का बहुत दुख हो रहा है क्योंकि they see you as someone very trustworthy. उनको ऐसा फील होता है कि आप एक ट्रस्ट वर्दी इंसान हैं और वो आपके सामने ओपन अप हो सकते थे, बट वो उतने ज़्यादा ओपन अप नहीं हुए जितना आपने एक्सपेक्ट किया था। इन्होंने बहुत ज़्यादा कोल्ड बिहेवियर आपके साथ रखा I feel, and sometimes hot and cold, you know what I am saying. तो थोड़ी मिक्स्ड सी एनर्जी मुझे यहाँ पर नज़र आ रही है, बट यहाँ पर मुझे ट्रूली ये फील हो रहा है कि ये इंसान आपसे अगर प्यार नहीं करते हैं तो इन्हें आपसे लगाव बहुत ज़्यादा है, आपकी आदत भी है, आपको मिस कर रहे हैं बहुत ज़्यादा। और ये बहुत खूबसूरत कार्ड्स हैं, six of cups, the empress, the sun and knight of cups, and of course knight of wands मेरी नज़र में एक खूबसूरत कार्ड भी है, because यहाँ पर एक इंसान हमें वो नज़र आ रहा है जो आ, आपसे कम्युनिकेट करना चाहता है, जो आपके लिए पैशनेट है, जो आपसे बात करना चाहता है, जो आपकी ज़िंदगी में वापस आना चाहता है, बट they feel कि वो इस प्रेजेंट टाइम में आ नहीं सकते हैं क्योंकि वो किसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं। मे बी उनकी ज़िंदगी में इस वक्त कुछ ऐसा चल रहा है जिसमें वो स्टक हैं, आ, या फिर कुछ ज़िम्मेदारियां हैं जो उन्होंने पूरी करनी है और उसके बाद वो आएंगे। मे बी वो ये चाहते हैं कि आप दोनों के दरमियान जो एक एंगर की एनर्जी पैदा हुई हुई है वो थोड़ी सी कम हो जाए और फिर वो आपकी तरफ आए। बट I feel कि आपको उनके ऊपर गुस्सा नहीं है। I feel कि आपकी एनर्जी बड़ी कामिंग है, बड़ी सूदिंग है।
And at the same time आप बड़े एनर्जेटिक भी हैं, आप अपनी ज़िंदगी पर भी फोकस कर रहे हैं, अपना ख्याल भी रख रहे हैं, तो आपकी एनर्जी मुझे बड़ी बैलेंस्ड लग रही है। बट आपके पर्सन इस वक्त ये सोच रहे हैं कि शायद वो अभी आपसे कम्युनिकेट नहीं कर सकते हैं, बट वो श्योरली आपसे कम्युनिकेट करना चाह रहे हैं और वो बहुत जल्दी आपके पास पीस ऑफ़र लेकर आना चाहते हैं। कुछ लोगों के लिए तो मुझे यहाँ तक फील हो रहा है कि इस रीडिंग के दौरान ही आपको उनका टेक्स्ट आ जाएगा या आपको उनकी कॉल आ जाएगी। लेट्स सी कि वो और आपके लिए क्या फील कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं आपके बारे में इस वक्त। आप उनके जहन में इस वक्त हैं। ये तो बहुत सारे कार्ड्स आ गए। इट मीन्स कि वो बहुत ज़्यादा आपके बारे में सोच रहे हैं। ऐसा नहीं है कि इस इंसान ने कभी आपके बारे में सोचा नहीं, ये आपके बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हैं, आप कॉन्स्टेंटली उनके माइंड में हैं। वाओ, वी हैव सोलमेट। तो ये आपका सोलमेट कनेक्शन हो सकता है क्योंकि हमारे पास सिक्स ऑफ कप्स भी है। आ, ये ट्विन फ्लेम कनेक्शन भी हो सकता है, बट रिगार्डलेस ऑफ लेबल्स आपके साथ आ, एक डीप बॉन्ड इन्होंने शेयर किया है, जो आप लोगों के साथ इनकी मेमोरीज़ थी, जो इंटीमेट टाइम था, जो रोमांटिक टाइम था, उसको भी वो बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। एंड यहाँ पर हमारे पास सिक्स ट्वाइस आया है, सिक्स किसी के लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है, थ्री भी ट्वाइस आया है, फाइव हो सकता है, एट हो सकता है। और क्या सोच रहे हैं? We have let your friends help you. तो शायद वो अपने किसी फ्रेंड से हेल्प लेना चाहते हैं, गाइडेंस लेना चाहते हैं कि आपसे वो दोबारा से किस तरह कम्युनिकेट करना शुरू करें। लव योर सेल्फ फर्स्ट। तो ये कोई ऐसे इंसान भी हो सकते हैं जिन्होंने कभी अपना ख्याल नहीं रखा, जो ट्रूली उनकी हायर सेल्फ उनसे कहती आई है, जो उनका दिल उनसे कहता आया है, उस पर भी कभी एक्ट उन्होंने नहीं किया है। तो आई फील कि इनको सेल्फ लव की ज़रूरत भी है और फिर ही ये अपने दिल की कही बात पर एक्ट कर सकेंगे। वी हैव रिट्रीट। तो ये आपके एक्स भी हो सकते हैं, मुझे फिर से ये वाइब आ रही है, वो आपके साथ दोबारा से एक चांस चाहते हैं इस रिलेशनशिप में। um, वो पीस ऑफ़र आपको करना चाहते हैं। इस पूरी रीडिंग में जो मुझे इस वक्त नज़र आ रहा है कि वो इस वक्त उनके जहन में सबसे ज़्यादा क्या चीज़ है, वो ये है कि वो पीस चाहते हैं आप दोनों के दरमियान। वो ये नहीं चाहते हैं कि किसी के भी दिल में हार्श फीलिंग्स हों, कुछ बुरा हो। वो ये कभी भी नहीं चाहते कि आप उनसे नफ़रत करें। वो चाहते हैं कि आप उनका इंतज़ार करें, उनसे हमेशा प्यार करें। और वो हील होना चाहते हैं, वो आप लोगों के इस कनेक्शन को हील करना चाहते हैं। और इसीलिए मुझे बहुत ज़्यादा यहाँ पर फील हो रहा है कि पीस की ज़रूरत है। And for some of you यहाँ पर अपॉलोजी की ज़रूरत है, क्योंकि कुछ इन्होंने आपके साथ ऐसा किया है जिसमें अपोलोजाइज़ इनको करने की ज़रूरत महसूस हो रही है। बिकॉज़ आई फील कि आप बहुत, आपकी एनर्जी में वार्मथ है, आप बहुत लविंग हैं, बहुत काइंड हैं और आपने इनका गुस्सा भी बर्दाश्त किया है, इनका रूड बिहेवियर में भी इन्होंने लाइन क्रॉस की, ये बहुत स्पेसिफिक मैसेज था, मे बी इनमें से किसी ने लाइन क्रॉस की, लेकिन आपने फिर भी बहुत ज़्यादा ख़ुद को कंपोज्ड रखा और बहुत ज़्यादा रिएक्ट नहीं किया और इसीलिए आपके पर्सन इस वक्त डिसअपॉइंटमेंट फील कर रहे हैं, रिग्रेट है, पछतावा है उन्हें कि उन्हें ऐसा आपके साथ नहीं करना चाहिए था। तो कुछ चैनल्ड मैसेजेस आप लोगों के लिए देखेंगे कि इस वक्त अगर वो आपसे कुछ कहना चाहते तो वो क्या होता। तो आज हम काफ़ी सारे चैनल मैसेजेस लेंगे। क्या सोच रहे हैं वो इस वक्त, अगर अभी आपसे कम्युनिकेट करते तो क्या कहते। मे बी आपके पर्सन की लाइफ में कुछ ऐसा चल रहा है जिसकी वजह से वो आपको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं दे सके। I feel कि यहाँ पर टाइम का भी इशू है, आपके पर्सन ने आपको अटेंशन बहुत ज़्यादा नहीं दी है, टाइम नहीं दिया है, ये एक गिला हो सकता है आपको इनसे। अगर आपने गिला नहीं भी किया तो उनको ये फ़ील हो रहा है कि उन्होंने आपको टाइम नहीं दिया है। तो ये काफ़ी सारे चैनल मैसेजेस मैंने ले लिए। Let's see. I wish I could tell you how much I love you. तो उनकी ख्वाहिश है कि वो आपको ये बता सकें कि वो आपसे कितना प्यार करते हैं। मे बी इन्होंने आपसे कभी ज़ाहिर नहीं किया और बड़ा कोल्ड बिहेवियर आपको दिया हमेशा से, और आप पर ये ज़ाहिर किया कि उन्हें प्यार में इंटरेस्ट नहीं है, वो अभी अवेलेबल नहीं है इमोशनली, बट उनकी ये ख्वाहिश है कि वो काश आपको ये बता सकें कि वो आपसे कितना प्यार करते हैं। Next we have I want to sleep next to you every single night. तो वो आपके साथ रहना चाहते हैं, आपको फील करना चाहते हैं हर रोज़। वो आपको बहुत ज़्यादा मिस करते हैं, ख़ास तौर पर जब वो सोने लगते हैं। I regret leaving you all alone and amazingly यहाँ पर रिग्रेट आ रहा था, उन्हें बहुत अफसोस हो रहा है कि उन्होंने आपको अकेला छोड़ा। Our connection is so beautiful but it's also painful and confusing as hell. तो कंफ्यूजन भी है उन्हें थोड़ी सी, मे बी ट्रस्ट इश्यूज हैं आपके पर्सन को। I feel can't get enough of you, but आपसे बहुत ज़्यादा प्यार है उन्हें। I am sinking between heaven disaster. जब मैंने ये कहा तो 1444 हो रहे थे वीडियो में। I am much more secure in myself. तो शायद उन्हें ये फील होता है कि वो सिक्योर हैं, अगर वो खामोश रहेंगे, साइलेंट मोड पर रहेंगे तो उनके लिए बेहतर होगा, क्योंकि अभी वो कम्युनिकेट नहीं करना चाह रहे हैं। I have mommy issues, और इससे I feel कि उनका कोई ट्रॉमा हो सकता है मदर से रिलेटेड या पेरेंट्स से रिलेटेड। मे बी उनकी मदर उनको बचपन में छोड़कर चली गई और मे बी फीमेल्स को वो बहुत अच्छे से परसीव नहीं करते हैं, फीमेल्स के बारे में उनका पॉइंट ऑफ व्यू कुछ बहुत अच्छा नहीं है।
I need more time, तो उन्हें थोड़ा सा टाइम चाहिए और इसीलिए हमारे पास थ्री ऑफ वॉन्ड्स भी आया। वेटिंग की एनर्जी है, कुछ लोगों के लिए लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप भी हो सकता है। डांस फॉर एवर, इससे लिटरली कोई डांसर भी हो सकता है आप में से कोई, या आपके पर्सन जिनके लिए आप देख रहे हैं। दिस लव इज़ प्योर, वो ये जानते हैं कि आप एक बहुत प्योर सोल हैं, आप इनोसेंट हैं, आप पे वो ट्रस्ट कर सकते हैं, आप एक ट्रस्टवर्दी इंसान हैं। बट जो ट्रस्ट इश्यूज़ उनको हैं वो उनकी तरफ से प्रॉब्लम आ रहा है, इसमें आपका कोई कसूर नहीं है। Everything's gonna be all right, तो वो आपसे कह रहे हैं कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। Be the best you can be, आप जैसे हैं वैसे ही रहें, बल्कि हमेशा और बेहतर होने की कोशिश करें। अगर इन्होंने आपको कुछ बैड फील कराया या आपको अगर ऐसा फील होता है कि आप वर्दी नहीं हैं या आपको अपना एटीट्यूड चेंज कर लेना चाहिए जिससे आप इनकी अटेंशन ग्रैब कर सकें, तो आपने ऐसा कुछ नहीं करना, क्योंकि आप जैसे हैं आप वैसे ही बहुत खूबसूरत हैं, आप में कोई कमी नहीं है। All I have is you and that is everything, आप उनके लिए सब कुछ हैं। Never doubt my love for you, I have always loved you and I always will. तो उनका ये कहना है कि कभी भी उनके प्यार पर शक ना कीजिएगा, उन्होंने हमेशा आपसे प्यार किया है और वो हमेशा करेंगे। I am coming to get you, तो वो आपकी तरफ आना चाहते हैं। ये नाइट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी आ गई। Tell me what should I do, क्या करूं समझ नहीं आ रहा। I can't handle my feelings any more, वो इन फीलिंग्स को हैंडल नहीं कर पा रहे हैं, काफ़ी ओवरवेलमिंग है और वो आपकी तरफ आना चाहते हैं, तेज़ी से आना चाहते हैं। I am sorry I lied to you, तो मे बी उन्होंने आपसे पहले झूठ बोला किसी बारे में, या शायद उन्होंने आपसे ये झूठ बोला कि वो आपसे प्यार नहीं करते हैं, बट वो ट्रूली आपसे प्यार करते हैं। मे बी उन्होंने अपनी फीलिंग्स आपसे बहुत ज़्यादा छुपाई। You are the only one for me, तो आप उनका परफेक्ट मैच हैं और यही बात हम पहले कर रहे थे। You are my passion, yes I have checked your profile, और अभी ये बात भी हम कर रहे थे, तो उन्होंने आपकी प्रोफाइल विजिट की है, वो आपके सोशल मीडिया को देख रहे हैं। I keep falling in love with you, बहुत खूबसूरत कार्ड है। I will fight till the end, तो वो इस रिलेशनशिप के लिए फ़ाइट करना चाहते हैं, आखिर तक जाना चाहते हैं, देखना चाहते हैं। If you are not in a vibration of self love, I can not get close to you. तो यहाँ पर सेल्फ लव की बात हो रही है और लव योर सेल्फ फर्स्ट का कार्ड आया था। Your self respect makes you more romantically attractive. अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को कभी गिराइएगा नहीं, झुकिएगा मत एक हद से ज़्यादा। एंड ऑफ कोर्स मैं इसके साथ हमेशा ये भी कहती हूँ आप लोगों से कि अगर रिश्तों के लिए थोड़ा सा झुकना पड़े तो झुक जाना चाहिए। झुक जाना बहादुरी की भी अलामत है और एक अच्छा बड़ा इंसान जो होता है वो झुकता है। बट इसके लिए आपको कभी इनकरेज नहीं करूँगी कि अगर कोई टॉर्चरस है, कोई एब्यूजिव है, कोई आपकी एनर्जी को डिस्ट्रॉय कर रहा है, वहाँ पर आपको रुक जाना है।
You know, तो आप अगर सेल्फ लव की वाइब्रेशन में नहीं हैं तो वो आपके करीब नहीं आ सकेंगे। अगर आप सेल्फ लव प्रैक्टिस कर रहे हैं, अपनी ज़िंदगी पर, अपने गोल्स पर फोकस कर रहे हैं, तो ये इंसान बहुत जल्दी आपकी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट होंगे। अगर आप इनको मैनिफेस्ट कर रहे हैं या इनकी कॉल को मैनिफेस्ट कर रहे हैं या टेक्स्ट मैनिफेस्ट कर रहे हैं। I am so unhappy, तो वो बिल्कुल भी खुश नहीं हैं, सैड हैं। Being apart from you is painful, तो आपसे दूर रहकर उन्हें बहुत तकलीफ़ हो रही है। और अगेन कुछ लोगों के लिए लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप हो सकता है। आई एम सो लोनली, बहुत अकेलापन है। This is true love, wow, this love is pure and this is true love. You are special, तो आप उनके लिए स्पेशल हैं, हमेशा से थे। फैंटेसाइजिंग aboutyou, तो यस आपको फैंटेसाइज भी करते हैं, वो ये भी फैंटेसाइज करते हैं कि आपके साथ एक रोमांटिक इंटीमेट टाइम स्पेंड करें। They want to hug you right now. Do you feel the same as I do? But थोड़ा से कंफ्यूज हैं कि अभी भी आप पता नहीं उनका वेट कर रहे हैं या नहीं, आप अभी भी उनके लिए वैसा ही महसूस करते हैं या नहीं, उतना ही प्यार उनसे करते हैं या नहीं। आवर कनेक्शन इज़ स्पेशल, तो आप स्पेशल हैं, ये कनेक्शन स्पेशल है। I want to protect you, वो आपको प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, शायद दुनिया से या अपने आप से भी आपको प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, क्योंकि उन्होंने शायद आपको ऑलरेडी बहुत हर्ट किया है और वो मज़ीद आपको हर्ट नहीं करना चाहते हैं। I promise I will change, ये बहुत खूबसूरत कार्ड है। वो आपसे वादा करना चाहते हैं कि वो बदलेंगे। शायद उन्होंने आपसे पहले भी कुछ वादे किए थे और पूरे नहीं किए और इस बात पर भी उन्हें बहुत अफसोस है। फाइनल टू कार्ड्स, wo kya soch rahe ha इस वक्त? स्पिरिट हमें डिवाइन मैसेज दीजिएगा। ऑलराइट, हमारे पास तीन कार्ड्स आ गए हैं। So we have ten of wands, king of pentacles and ace of wands. तो आपके पर्सन ट्रूली बदलना चाहते हैं, ऑथेंटिसिटी के साथ आपकी तरफ आना चाहते हैं, कम्युनिकेट आपसे करना चाहते हैं। I feel के कम्युनिकेशन आपकी तरफ आ रही है, वो आपसे बात करना चाहते हैं, वो आपको बताना चाहते हैं कि वो ट्रूली क्या फील करते हैं। I feel कि ये आपके साथ लॉन्ग टर्म चलना चाहते हैं, बट बहुत ज़्यादा ओवरबर्डनड हैं इस वक्त, क्योंकि ज़िंदगी में कुछ चीज़ें उनकी ऐसी चल रही हैं जिसकी वजह से वो परेशान है। कुछ बैकग्राउंड में चल रहा है जो आपको नहीं मालूम है। मे बी वो बहुत ज़्यादा स्टेबल नहीं है फाइनेंशियली, अपने फाइनेंसेस पर बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं। बट ये हमने आपके लिए पूछा ख़ास तौर पर स्पिरिट से कि आपके लिए वो क्या करना चाहते हैं और सोच क्या रहे हैं आपके लिए। वो आपके साथ लॉन्ग टर्म चलना चाहते हैं और आपसे कम्युनिकेट करना चाहते हैं, आपको बताना चाहते हैं कि ट्रूली वो आपके लिए क्या फ़ील करते हैं। तो इस वक्त वो आपके बारे में सोच रहे हैं, आप कॉन्स्टेंटली उनके जहन में हैं।
और आपसे वो बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, चाहे उन्होंने आपको ये कन्वे किया या नहीं किया। जिन लोगों का अनकन्फेस्ड लव है, आई फील कि ये आपसे कन्फेस करेंगे, ऑथेंटिसिटी के साथ आएंगे और बहुत ग्राउंडेड एनर्जी नज़र आ रही है इन फ्यूचर। आपके पर्सन आपकी तरफ आएंगे, आपसे कम्युनिकेट करेंगे और आपको बताएंगे कि वो ट्रूली आपके लिए क्या फ़ील करते हैं और क्या सोचते आए हैं आपके लिए हमेशा से। तो ये आप लोगों की रीडिंग थी। कुछ भी आपसे रेजोनेट किया, पसंद आया आप लोगों को, मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जाते जाते मेरी हमेशा आप लोगों के लिए दुआ होती है कि आप लोग जो भी मैनिफेस्ट कर रहे हैं अपनी लाइफ में, न्यू लव, ट्रू लव आपकी ज़िंदगी में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.